नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा और हमारे साथ उपस्थित है हमारे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। अजय जी, बहुत स्वागत डिबेट में। और सर, आज एक बार फिर से एक खबर सामने आई है, mamata banerjee लगातार द फिल्म Kerala Story को लेकर विवादित बयान दे रही हैं और कह रही हैं कि पहले भी कश्मीर फाइल्स एक वर्ग को अपमानित करने के लिए लाया गया था और इसमें भी वही है। सर ये बताइए, पश्चिम बंगाल में उन्होंने इस स्टोरी को बैन कर दिया, मूवी को बैन कर दिया है, ये कौन सी उनकी राजनीति को दर्शाती है? और फिर हम आगे भी बात करेंगे कि किस तरीके से उन्होंने जब पद्मावती रिलीज होने के कगार पर थी और जब करनी सेना ने इसका विरोध किया था तो mamata banerjee ने ये कहा था कि पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक हो जाना चाहिए और ये कहीं ना कहीं राजनीतिक रंग लेने की कोशिश कर रही है, मतलब वहां भी उन्होंने BJP पर इल्जाम लगाया था। सर किस तरीके से देख रहे हैं और आपकी इसमें क्या खास टिप्पणी आज रहने वाली है?
देखिए, ममता जी का जहाँ तक सवाल है तो ममता जी का हर 10-15 साल बाद ट्रेंड बदलता रहा।
हम्म। जी।
चूँकि ममता जी जितना पढ़े केजरीवाल हैं, ममता जी का ज़्यादा अध्ययन रहा नहीं।
हम्म। ठीक है।
केजरीवाल जी ने कभी इस दिशा में सोचा भी नहीं।
हम्म।
दूसरा, ममता जी का, ममता जी ने किसी समय संसद में, उनकी वजह से संसद में ए, जो बांग्लादेशी घुसपैठिए थे उनके लिए अगर सबसे ज़्यादा कोई लड़ा था तो वो लड़ी थी mamata banerjee, मगर वो किसी समय की बात थी, लॉन्ग लॉन्ग एगो।
हम्म। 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 हम्म, ठीक है।
मीडिया में एक शब्द है कि long long ago, once upon a time, या वो था या वाज वेयर का प्रयोग नहीं होता है अब।
हम्म। हम्म। हम्म।
परंतु mamata banerjee अब वाज वेयर में ही आ गई। कभी उनका समय था जब वो पार्लियामेंट में सबसे भयंकर भिड़ी थी, बांग्लादेशी ये देश की समस्या हो जाएंगे, आज की डेट में उन्हीं के वोटों पे जिंदा है।
ठीक है।
तो ये mamata banerjee के दो पहलू रहे।
हम्म।
तो mamata banerjee का है कि दूसरा mamata banerjee का एक पहलू था कि कई चीज़ों में उन्होंने पहले जो संघर्ष किया
हम्म। हम्म।
और बाद में उसमें पलट गए। तो जैसे उनको सत्ता से मोड़ा और शुरू से वो लेडी जो रही हैं उनका सत्ता के प्रति रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
राजीव गांधी जब थे, उसके पहले संजय गांधी, पहले राजीव गांधी पे भी उनका यही रहा कि मुझे सत्ता के करीब मुझे सौंप दो।
हम्म।
यहाँ तक रहा कि प्रणब मुखर्जी जैसे व्यक्ति की भी उन्होंने इज्जत नहीं की।
हम्म।
प्रणब मुखर्जी राजनीति में उनको लाए थे।
हम्म।
जब प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति बनने का भविष्य, सबसे पहला विरोध mamata banerjee ने किया था।
ठीक है।
अफसोस की बात यह।
हम्म।
तो इनका पद्मावती का इन्होंने ज़बरदस्त विरोध किया था,
हम्म। पद्मावत मूवी का जी।
मूवी का, और इन्होंने करनी सेना का भी विरोध किया था। तो mamata banerjee कुल मिलाकर के एक विशुद्ध रूप से राजनीतिक हैं, राज करने की नीति जानती हों और वो किसी की भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो mamata banerjee का शुरू से रहा है कि बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा वोटर भैया, वोटर भैया।
हम्म। वोटर भैया, ठीक है।
अब ममता बनर्जी अटल बिहारी वाजपेयी की अगर देखा जाए सबसे खास थी, BJP की भी खास नहीं, इनको BJP ने भी सपोर्ट किया, BJP के दम पे इनके सांसद बने।
हाँ।
और जब अटल जी की सरकार हुई तेरह दिन की, तो तीन ही औरतों ने उनको, अटल जी को सबसे ज़्यादा परेशान किया, जयललिता और ममता।
हम्म।
कभी भी अटल जी इन दोनों को, तीनों को मना नहीं पाए।
हम्म।
अगर ये तीनों अगर अटल जी के को सपोर्ट कर देते ईमानदारी से, तो अटल बिहारी वाजपेयी हारते नहीं चौबाला में।
हम्म।
तो ममता बनर्जी कब पलट जाए, तो कुछ ऐसा है, उधर की सीरीज भी ऐसी है।
हम्म।
नीतीश कहते हैं हम बहुत बड़े पलटू राम हैं,
हाँ।
ममता बनर्जी कहते हैं हम आपसे बड़े हैं।
हम्म।
उधर आप असम में चले जाइए, असम में हेमंत बिस्वा शर्मा कहते हैं नहीं हम भी हैं, तुम पुरानी हो तो मैं भी नया नया पलटू राम हूँ।
हम्म। हम्म।
तो उधर का कुछ ऐसा हो गया, सभी पलटू राम है।
हम्म।
उनमें अगर सबसे बड़ी कोई उस्ताद है तो ममता बनर्जी है।
हम्म।
अब ममता बनर्जी ने इन्होंने क्या किया, आज बैन लगा दिया।
हम्म।
मेरा जहाँ तक अंदाज़ा है कि इन्होंने कांग्रेस के लिए इस बैन लगा देने से वो मुद्दा जिंदा रहा, और वास्तव में बजरंग बली का मुद्दा, बजरंग दल का मुद्दा इतना BJP ने नहीं उठाया जितना कांग्रेस ने सफाई दे करके इन्होंने The Kerala Story को करके।
हम्म। हम्म।
अब क्या है, Kerala Story की जो इम्पैक्ट आ रहा है इस समय बहुत तगड़ा आ रहा है पूरे देश में, और इसमें कोई शक नहीं, जो Kerala Story है ये सच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बात हम नहीं कह रहे हैं फिल्म देख के नहीं, ये पहले वहाँ के हाई कोर्ट ने बोला है और वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने भी स्वीकार किया, और एक नहीं चार चार चीफ मिनिस्टर ने स्वीकार किया, चार चार चीफ मिनिस्टर।
जी। हम्म। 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 हम्म।
दूसरी बात, वहाँ का जो सबसे बढ़िया लीडर थे वो नंबूदरी पाद थे कम्युनिस्ट के, उन्होंने भी एक्सेप्ट किया था ये चीज़ को, तो उन्होंने भी एक्सेप्ट किया, अच्युतानंद जी ने भी एक्सेप्ट किया था, और दादा सोमनाथ चटर्जी जो लोकसभा अध्यक्ष थे उन्होंने भी एक बार इसके लिए चिंता व्यक्त की थी।
हम्म। हम्म। हाँ। तो हम्म। हम्म।
अब आप आइए, जो स्टोरी है इसमें शक कोई नहीं, मगर अगर उस स्टोरी में एक अगर और अमेंडमेंट हो जाता तो शायद ये वर्ल्ड की टॉप स्टोरी होती और ये लगान की तरीके सम्मानित होती।
ठीक है। तो सर मेरा दूसरा आपसे बहुत अहम सवाल है जो जनता कह रही है, क्या एक कहीं ना कहीं एक वर्ग को विशेष सुविधा प्रदान करना, विशेष सम्मान देना, तो अब Kerala Story में आपने बताया कि इसको जन समर्थन मिल रहा है और इसको लोग देखने जा रहे हैं जोरों शोरों से, तो सर ये बताइए कि क्या सच्चाई को छुपा करके राजनीति में वो असली रंग डाल सकती है? मतलब वो कितने देर तक अपनी जनता को इस तरीके से बेवकूफ बनाती रहेंगी? और जो Kerala Story को बैन करके एक वर्ग को खुश करने की कोशिश की गई है, इससे आने वाले समय में कितना गहरा असर पड़ेगा? क्या बेपर्दा होंगी ममता बनर्जी?
देखिए, ममता बनर्जी का इसमें कोई लॉस नहीं है।
हाँ।
ममता बनर्जी को फ़ायदा होगा क्योंकि वहाँ पे बांग्लादेशी मुस्लिम और मुस्लिम है।
हाँ।
और mamata banerjee का वोट वो यूनाइट हो जाता है।
हम्म।
इसका नुकसान कांग्रेस को हो जाएगा।
हम्म, कैसे?
कर्नाटक में मुस्लिम ज़्यादा नहीं है।
हम्म।
दूसरी बात है वहाँ मुस्लिम यूनाइट हो रहा है और यूनाइट है पूरा।
हम्म। ठीक है।
वहाँ समस्या आ गई है कि उनके रिजर्वेशन की बात कह दी गई है, तो रिजर्वेशन से क्या है कि किसको काट के देंगे, इस कारण।
हम्म। हम्म।
दूसरा, Kerala Story के अगर सबसे ज़्यादा कहीं धूम मची है तो वास्तव में कर्नाटक में मची <clears throat> Karnataka के आदमियों ने Kerala Story Film देख करके हर जगह गाना सुबह से शाम तक उसी की स्टोरी चल रही है हर जगह।
जी। हाँ। ठीक है।
तो ये वहाँ पे, या और दूसरी बात बंगाल में हो गया, कल तमिलनाडु ने भी कर दिया था। इन सब का बेनिफिट जा रहा है कर्नाटक में।
हम्म।
ये mamata banerjee ने जानबूझ के किया है। दो बातें, एक तो उनका मुस्लिम वोट एक हो जाएगा, दूसरी उनकी वो BJP के बराबर ही दुश्मन कांग्रेस को समझती हैं।
जी, जी, जी। हम्म।
तो कांग्रेस भी,
उन्होंने कहा भी है कि कांग्रेस अपने आप को सबसे मजबूत विपक्ष ना समझे, कई बार कहा है उन्होंने।
हाँ हाँ, तो ये है एक्चुअली में राहुल गांधी को उन्होंने एक डोज भी दे दी है कि एक ऐसा टॉनिक दे दिया कि उनको थोड़ी देर चुप हो जाए।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा हम आपको बता दें क्या है, Sudipto Sen जो है, Sudipto Sen पे इनके भाई वगैरह दबाव बनाना चाहते थे किसी समय और अपने उसकी पक्ष की एक को बनवाना चाहते थे।
हम्म।
Sudipto Sen का जो कि अपना एक वो है, वो अधिकतर आर्ट या उस तरह की बनाते हैं, थिएटर वगैरह, तो उन्होंने मना कर दिया था।
हम्म।
ये भी mamata banerjee की एक पर्सनल उनसे खुन्नस थी।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा आपको बता दें, इस चीज़ में अगर सबसे सही बयान आएगा हिंदुस्तान में तो हम फिर एक लेडी की बड़ाई करेंगे, शबाना आजमी।
हम्म।
शबाना आजमी ज़रूर से ज़रूर इसमें बयान देंगी, आज नहीं तो कल।
हम्म। हम्म।
आपको बता दें जो कुछ भी होगा शबाना आजमी बयान वो बिल्कुल एक्यूरेट होगा।
हम्म।
मेरा अंदाज़ा जहाँ तक शबाना आजमी यही बयान देंगी कि ये बैंड जो इसमें या इस तरह की किया जा रहा है ये है, साथ में वो हो सकता है आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा के लिए कह सकती हैं, मगर उसके लिए नहीं कहेंगी।
जो लगाया गया वो ना लगाया जाए।
जो वो एक गाना था बसंती रंग पे, उसके लिए शबाना आजमी एक बार विरोध कर देंगे, मगर ये बात शबाना आजमी जरूर कहेंगे, उनके बयान का इंतज़ार करना चाहिए।
ठीक, ठीक है।
तीसरा, मध्य प्रदेश ने क्या किया है कि उसमें फ्री कर दिया है, परंतु अफसोस की बात है, हाँ शिवराज सिंह, अफसोस की बात यह है कि भाजपा बहुत बातें करती है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और जगह तमाम राज्य हैं, कर्नाटक और जहाँ जहाँ इनकी सरकारें हैं, ये आसाम, इन सब जगह भी ये फ्री में कर दें, तब इनकी वो रहेगी।
हम्म। शिवराज सिंह चौहान की सरकार ने, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, एक चीज़ हम आपको और बता दें, ये फिल्म जो है अवार्ड पे निश्चित चली जाएगी, कोई रोक नहीं सकता है, चूँकि बहुभाषी फिल्म, फिल्म बनी है और इसमें कलर का ज़्यादा प्रयोग नहीं किया गया, डायलॉग का प्रयोग नहीं किया गया, इसकी थीम ओरिजिनल थीम है, ओरिजिनल थीम है और निश्चित तौर पर ये फिल्म जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसके लिए केरल हाई कोर्ट में भी मूव किया गया था रोकने के लिए। हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे वो जस्टिस एन, एन नारायणेश और सोफी कॉमस, उन्होंने भी इसमें रोक लगाने से इनकार कर दिया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
The Kerala story के लिए तीन बार सुप्रीम कोर्ट में किया गया और ये कहा गया सीबीएफसी का जो प्रमाणन जो उनको सर्टिफिकेट मिलता है दिए जाने को चुनौती देने वाली याचिका पर विचार करने से विचार किया जाए, इस पर रोक लगा दी जाए।
हम्म। ठीक है।
मगर ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने क्या किया इसमें इसमें इस इनकार कर दिया।
ठीक है।
दूसरी आपको बताना है कि ये मामला कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आर्टिकल 19(1) ए वह तमाम ऐसे नियम है जिस पे बहुत स्पष्ट है, गाइडलाइन है कि ये स्वतंत्रता है, बाकी इस पे बैन नहीं लगाया जा सकता, ये चालू।
हम्म।
तीसरा, सुप्रीम कोर्ट ने तमाम बार एक बात कही है कि कलाकारों निर्माताओं के बारे में सोचिए। ये मतलब जज कह देते हैं, अधिकतर सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा है कि कलाकारों निर्माताओं के बारे में सोचिए। अगर कोई भी जनहित याचिका दायर कर दी गई या कोई भी एप्लीकेशन, तो निश्चित तौर पे जो बंगाल में लगा है वो ममता बनर्जी के एक एक, एक मतलब उनके उसमें एक तमाचा होगा कि आपने ये जो रोक लगाई, रोक हट गई।
ठीक है। हम्म। हम्म।
दूसरी बात, ये निर्णय जो है ये हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से न करा के ये जनता निर्णय कर दे। अगर फिल्म खराब है और ये ममता बनर्जी निर्णय करा दें मत देखने जाओ, तो अगर लोग देखने ना जाएं तो ठीक है।
हम्म।
इन्होंने जो बैंड किया है, बैंड से लोग और देखने जाएंगे। ये, ये निर्णय जनता करे। अगर जनता रोक लगाना चाहे तो जनता देखने नहीं जाएगी। बहुत सी फिल्में आई विवादास्पद पर जनता देखने नहीं गई।
बिल्कुल। बिल्कुल। ठीक है, ठीक है सर।
तो ये।
तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर जनता को ये फिल्म पसंद आ रही है तो आखिर ममता बनर्जी को इतनी दिक्कत क्यों हो रही है। ममता बनर्जी ने पश्चिम बंगाल में इस फिल्म को बैन कर दिया है और फिल्म का नाम है The Kerala Story. और देखिए यहाँ पर हम इसी चर्चा को लेकर बैठे हुए हैं क्योंकि पद्मावत के टाइम पर जब समय पर यह बवाल हो रहा था, पद्मावत को बैन करने की मांग तेज की जा रही थी, तो यही मुख्यमंत्री है, आप उनके 2017 की ट्वीट को उठाकर देख लीजिए, उन्होंने कहा था ममता बनर्जी ने, नपी तुली राजनीति, अजय जी आपने भी देखा होगा, नपी तुली राजनीति का रंग देने की कोशिश की जा रही है, ये ममता बनर्जी ने कहा था। और कहा था कि मैं पूरे बॉलीवुड से ये दरख्वास्त करूंगी कि एकजुटता दिखाए और पद्मावत को रिलीज होने से जो रोक लगाई जा रही है उसको हटाए। और यहां पर आज Kerala Story को लेकर ये बोल रही हैं ममता बनर्जी मुख्यमंत्री कि इसको बैन किया जाना चाहिए और इसमें कहीं ना कहीं एक वर्ग को अपमान करने का काम किया जा रहा है। तो आपकी जो भी राय इस बाबत, आपका डिबेट में जुड़ने के लिए धन्यवाद। आप कमेंट करके बताइए। बहुत शुक्रिया HDV News से जुड़ने के लिए।